Hi friends, welcome my channel. Friends, मैं til pitha के बारे में बोल रही हूँ। ये इस ये चावल को बड़ा चावल बोलते हैं। ये आसाम और नॉर्थ ईस्ट में मिलते हैं। इसको भिगो कर रखना पड़ते हैं सारा रात। उसका बाद उसको ये जो आपने देखी है उसको ढेकी बोलते हैं। ये पीछे से उठा के आगे तक तो जाते हैं। वो देखिए कैसे गुड़ा हो रहा है। इसको ऐसे उठाना पड़ते हैं। उसका बाद इसका गुड़ा बनाते हैं, पाउडर हो जाता है। फिर छलनी से इसको सान के गुड़ा निकालना पड़ता है। बहुत जल्दी हो जाते हैं। हमारे गांव में ऐसे ही मिलते हैं आसाम में। उसका बाद उसको गुड़ा को ढक के रख देते हैं। उसका बाद तिल और गुड़ को, गुड़ का एक मिश्रण बना लेते हैं। ये देखिए, मिश्रण बनाने के बाद उसको अच्छा से पीठा का साथ बीच में डाल के रोल बनाते हैं। देखिए कितना अच्छा से तिल और गुड़ को मिश्रण बना लिए हैं। til pitha आसाम का ट्रेडिशनल डिश है। ये बहुत अच्छा से बिना पानी से ही बनते हैं। देखिए कैसे बन रहा है। ये तवा में ऐसे सूखा सूखा डालने से ये अपने आप ही सुपक जाते हैं, मतलब रोल बनाने के लिए हो जाते हैं। देखिए कैसे बन रहा है, बहुत अच्छा से बनते हैं ये। ये नारियल और चीनी से भी बनते हैं, नारियल और गुड़ से भी बना सकते हैं। देखिए कितना अच्छा से तवा में बना रहा है आग में। ठंडी में अच्छा भी है, आग भी सेका हो जाते हैं, लोग बैठ के गप्पे मारते हैं, फिर पीठा बनाते हैं, खाते हैं। मकर संक्रांति में हमारा बहुत बनाते हैं ये। सिर्फ til pitha ही नहीं, बहुत किस्म का पीठा बनाते हैं और बहुत ज़्यादा बनाते हैं, थोड़ा थोड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा बनाते हैं। और पूरा एक महीना तक तो हमारा ये चलते हैं। तो गाइस, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है। देखिए कितना अच्छा से पीठा बना के साइड में कुरकुरा होने के लिए रख के जा रहा है। और एक लेडीज ने ये तवा को साफ कर रहा है। देखिए कितना अच्छा से बैठ के बना रहे हैं, बहुत अच्छा लगते हैं। देखिए, और देखिए मेरा वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, कितना अच्छा से बना रहा है। देखिए ये जो चावल का गुड़ा है, ये अलग सा चावल है, इसका नाम बड़ा चावल बोलते हैं। और वो जो फ्रेम है उसको ढेकी बोलते हैं, उसमें ढेकी में इसको गुड़ा करना पड़ते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा लेके बना रहे हैं।
आसाम और नॉर्थ ईस्ट में ये चावल मिलते हैं। जो लोग आसाम में जाके रहा है, वो लोग ने बहुत एंजॉय करते हैं ये पीठा को। तो आप लोग भी कभी आसाम जाने से ये पीठा का आप लोग भी खा सकते हैं। ये दुकान में भी मिलते हैं, लोगों का घर में ऑर्डर देने से बना के भी देते हैं। हमारा खेत में ये धान आधा यही धान लगाते हैं, बाकी खाने का जो चावल है वो अलग से लगाते हैं, ये धान भी अलग से लगाते हैं, क्योंकि हमारा बिहू के लिए चाहिए, इसीलिए ये धान का खेत करना पड़ते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा आप लोगों को, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए कितना सारा पीठा बना दिया, और बहुत है, इतना ही नहीं बहुत बनाना पड़ते हैं। देखिए एकदम कुरकुरा होता है ये, इसको ऐसे बनाना पड़ते हैं, आराम से होता है ये। देखिए कितना अच्छा से रोल बन रहा है, और साइड में रखते जाते हैं, रख के जाते हैं कुरकुरा होने के लिए। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.